हम जो दिरलिंक के दारनाथ की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम जो तिर लिंग के दारनाथ की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारनाथ में कैसे लिए हैं हम कथा सुनाते हैं येशु के जो तिर लिंग करे महमाया को भंग अम्हाजी के मानस पुत्र भक्तों धर्म हुए दक्ष प्रजापति की कन्या से फिर है विवाह किये दक्ष प्रजापति की कन्या का कहे मूरती ना नर और नारायन नामक फिर पाई दो संता धर्म के घर में फिर तो खुशिया खुशाही छाई ते जिवान अतियंत थे दोनों नर नारायन भाई कहते है थे नर नारायन खुद विश्नु अवतार आये वो रिसियों के रूप में अपने धर्म प्रजाप बचपन में ही तप करने बद्री बन जाते हैं पावन करने सुनाते हैं भोले नाथ के तारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव के जोतर लिंग कर मोहमाया को भन ये शिव के जोतर लिंग कर मोहमाया को भन दोनों भाई स्यू संभू की करने लगे भगती दोनों में ही तप करने की थी एक्षा शक्ति बद्री बन में जाकर दोनों करने लगे तप घौर इंद्र देव का धान गया फिर उन दोनों की ओ सोचा इंद्रदेव ने ऐसे कौन तपस्वी है सुभक्तों के बचपन से ही बन गए छवी ये है ऐसे ही जो रहेंगे ये अपनी भक्ती में ली एक दिन सिंहासन मेरा आवश्य लेंगे छी उनके तपको इंद्रदेव भंग करना चाहते है पावण कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुके जो तिर लिंग कर मोहमाया को भंग ये शुके जो तिर लिंग कर मोहमाया को भंग कामदेव को इंद्रदेव ने फिर है बुलवाया अपना प्रयोज कामदेव को फिर है समझाया धर्ती पर तुम जाओ लेकर अपसराओ को संद। नर नारायड का तप तुम्हें जाकर करना है भंग। कामदेव ने इंद्रदेव की अज्या है मानी नर और नारायड का तप भंग करने को ठानी। लगे दिखाने कामदेव फिर अपनी लीलाएं नाच रही है उनके संग में कितनी अपसराओं। नर नारायड का तप भंग वो करना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं। भोले नाथ के दार नाथ में कैसे हैं हम कथा सुनाते हैं। येशु के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भं। कामदेव भी तप भंग वनका जब करना पाएं। इंद्र देव फिर नर नारायड के सनमुख आए। बोले के जो भूले हुई उस छमा आप करना। जान सकाना आपको मैं चाहा तप भंग करना। आप धर्म के पुत्र हैं खुद नारायड के स्वैरूप। भूल के कारण जान सकाना मैं तो आप करो। इंद्र देव की भूल को है नारायड ने माफ किये। माफी मांग के इंद्र देव भी स्वर्ग को लोट गए। भूले की भक्ती में फिर दोनों लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं। बोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं। हम कथा सुनाते हैं। ये शिन के जोतिर लिंग कर मोहमाया को भन। ये शिन के जोतिर लिंग कर मोहमाया को भन। बोले नाथ उनकी भक्ती से हुए बड़े प्रैसन। आकर के नर नारा यड को दिये साक्षा दर्शन। कहने लग भोले के मागों की भी वरदान। बोले जोतिर लिंग रूप में यहां बिराजो आर। जोतिर लिंग के रूप में भोले रहे हैं यहां बिराज। जोतिर लिंग के रूप में जाना जाता है यह आर। नर नारा यड ने भोले का किया घोर तप है परवत रूप में नर नारा यड यहां आज तक है। बिसभ रूप में आज भी भोले यहां पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं। भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं। ये सुखे जो तिर लिंग करे मोहमाया को हम रूप बैल का भोले ने लिया कैसे अपना बना महभारत के समय के भगतों ये है एक कथा कौरों और पंडों में जब भारी युद्ध हुआ पंडों ने तो सभी कौरों को है हरा दिया धर्म युद्ध है जाता कहां ये धर्म की विजय हुई पंचों पंडों ने किन्तु भाईयों की हत्या की पाप लगा हत्या काखे से मुक्त हुआ जाए भोले ना थिके लियन में पंचों पंडों है आए किन्तु भोले उन्हे न दर्शन देना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिन के जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन बोले नाथ तो पंडों से हैं ऐसे रुष्ट हुए पाचों पंडों में से किसी को दर्शन नहीं दिये बोले नाथ के कृपा वहतों चाहते थे पानी भोले के दर्शन करने की मन में थी ठानी भोले नाथ को आकर के काशी में मनाए हैं किन्तू रूठ के भोले बद्री नाथ में आए हैं बद्री नाथ में आकर वो तो बैठे ध्यान लगाएं उनसे रूठ के भोले हैं के दार नाथ में आएं किन्तू पंडों उनके पीछे पीछे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुन के जो तिरलिंग करे मुहमाया कुवन के दारे नाथ में आगर के किया फिर तोन होने ध्यान किन तू भोले वहां से भी हो गए हैं अंतर ध्यान एक बैल का रूप दिया भोले ने अपना बनाए चले के लिए कई कई पसुओं के भी में आएं जान गए थे बंड़ों पर पहचान न पाते हैं अपना कद को उचा फिर तो भीम बढ़ाते हैं अपनी टांगों के निया से पशुओं को दिया गुजार बोले नीजे आने को पर नहीं हुए तैया यहीं है भोले नाथ भीम पहचान ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सुके जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन ये सुके जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन बैल रूपी भोले को पकड़ने भीम जो आने लगे भोले नाथ तो धरती के हैं बीच समाने लगे पीठ पकड़के भीम ने उपर उठाना चाहा है किन्तु पीठ का भाग है बस हाथों में आया है इक्छा शक्ती से उनकी भोले हो गए प्रैसन पाचों ही पांड़ों को दे दिये साख्छा दर्शन पाप मुक्त कर दिये सभी और दिया स्वर्ग का रास्ता प्रिसब रूपी पीठ को आज भी यहां है पूजा जाता जो तिरलिंग के दारनाथ इस लोग बुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येशुके जो तिरलिंग कर मुहमाया को हम येशुके जो तिरलिंग कर मुहमाया को हम बैल की पीठिक जैसा है जो तिरी लिंग का आकार दर्शन मात्र से भक्तों के सपने होते साकार पाप मुक्त यहां आकर सारे प्राडी हो जाए एक बार के दारनाथ मंदिर में जो आए हंस राजरल हन भी जाता है दर्शन करने था महिलेते हाथ है भोले लगे जो हम गिरने के दारनाथ की महिमा वरणन करता डिय अशपान फो जिस कभोले नाथ है रखते सदा अग्यानी को भी ग्यानी तो आप बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुव के जो तिरलिंग कर मोहमाया को भन ये शुव के जो तिरलिंग कर मोहमाया को भन